यह चटपटा कुरकुरा नाष्टा बनाने में जितना असान है ना खाने में यह उतना ही टेस्टी है तो अगर आप भी रोज के नाष्टे से उप चुके हैं और समझ में नहीं आ रहा कि क्या बनाए तो आप एक बार इस नाष्टे को जरूर बना कर ट्राइ करें आपको साइज का मैंने आलु मैंने अदाऊ जिया एक प्याज लिया है तो चलिए आलू को हम यहाँ परुद टिक्हार करने और लेंगे ग्रेंडर zalग झाद में लयाता। कट कर दिया ए और जो अन्य प्याज ऑट कर सका है और हमने हम ऩाइक आ कचे अलू को हमने पहले धोलिया था, उसके बाद हमने यहाँ पर कट किया था, तो इसलिए आप पहले धोली जीएगा, साथ में 1-2 कल्याइ लस्टून की डाल रहे हैं, अगर नहीं खाते तो आप लस्टून को छोड़ भी सकते हैं, एक हरी मिची डाल रहे हैं बारी कट करकर बारी क्या आप इसको रफली भी कट करकर डाल साथ है क्योंकि हमें पीसना है साथ में छे से साथ कड़ी पत्ते डाल रहे हैं थोड़ा सा इसमें हमें यहाँ पर कच्छा जीरा डाल रहे हूं और बिना पानी डाले मैंने इसको यहाँ पर देखे पीस लिया है क्योंकि आलू में अच्छा खासा मौश्चर होता है तो पानी डाले के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है अब इस मिक्षर को हम ट्रांसफर कर देंगे यहाँ पर मिक्सिंग बाउल में अब इसके साथ में हम यहाँ पर एड़ कर रहे हैं सूजी तो मैंने यहाँ पर एक कप भरकर सूजी ले ली है एक आलू के इसाब से एक कप सूजी बहुत होगी और अगर आप ज्यादा मत्रा में बना रहे हैं तो आप इसी चीजों का डबल कर लिजेगा 7 में कुट्टीवी मिर्च डाले है, स्वादनूसार स्वादनूसारी हम यहाँ पर नमक डालेंगे और 7 में 14 चमच काली मिर्च पाउडर एड़ कर रही हूं और 7 में यहाँ यहाँ डाल रही हूं आजवायन अजवाइन का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा तो जरूर से डाले और यह लिए है मैंने एक पिंच हींग हींग कम मात्र में डालना है पर डालना जरूर है अगर नहीं खाते है तो वेशक छोड़ दीजिए और उपर से डाल दीए धनिया पती अब एक बर इस मिच्छण को मैं यहां पर बिना पानी डाले सूखा ही अच्छे से मिक्स कर दोंगी यहाँ पर हमें पता लग जाए गा कि हमें यह पर पानी कितना चाहिए तो पानी यहां प़नओ पानी अच्छा अच्छा पानी मिक्स करें उसके बाद 1 कप सूजी के esp ioam तैयार अब चलते हैं गैस की तरब तो गैस पर मैंने एक पैन कड़ाई कुछ भी आप ले सकते हैं हलका साथ की जो तली है आप वो चिकनी कर लिए ज्यादा तेल की बिल्कुल भी आपको यहां पर जरूरत नहीं है और उसके बाद जो यह बैटर है यह इसमें हम ट्रांसफर क पका लेंगे ज्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता इंस्टेंट एक से डेड़ मिनट आपको लगेगा और यह देखिए एकदम से जो मिश्रन है वो गाड़ा हो गया है और यह देखिए आपस में सारा मिश्रन है एक जगए कठा हो गया यानि कि बिखरा बिखरा नह काका कि इस सारे आठे को जगए कठा करके हम यहां पर आठे की फो में ले आइंगे अब इसमें से मैंने यहां और आधा यहां कर दो कर दो कर दूँदी तो इससे में airtight container में रखकर fridge में store कर दूँगी दो से तीन दिन के लिए जब मर्जी हो जब नाश्ता बना लूँगी और एक पेड़े में यहां पर काम कर रहे हैं तो इसको लेकर मैंने यहां पर चकले पर इसके एक रोटी बना लूँगी ना ज्यादा मोटी ना ज्यादा प तो इस तरीके से जैसे हम पूरी फिलाते ना तेल डाल कर उपर नीचे से बिल्खुल इस तरीके से और आप जैसे की देखी सकते हैं एक दम फूली फूली खस्ता यह नाश्ता बनकर तयार होता है जटपट कुछी मिंटों में पर इसका जो स्वाद होता है बहुत लाजवा बहुत मज़ेदार होता है तो बस इसी तरीके से यहां पर सारे आटे में से हम नाश्ता बना कर फटा फट तयार कर लेंगे एक टाइम में आप एक या दो से तीन भी एक बार में इस नाश्ते को तयार कर सकते हैं तो इसे कह सकते हैं कि ना तो यह पूरी है ना यह कचोरी कुरकुरा सा नाश्ता बनकर तयार है फिर चाया बच्चों के टिफिन में दे सुबह शाम की हलकी फुलकी भूग में बनाए हेलो फ्रेंट्स जिस दिन भी आपका रोटी सब्जी बनाने का मन ना करें और कुस डिफरेंट सा खाने का मन करें वो भी खरके ही समान से तो हमें तो छली आपकर दो और है ने पर चली चली के लिए और आलो प्यास तो उसे चीज red ऑक्रिक अब यहां पर चोटे लिए लिए और आलू प्यास तो इसी चीज़े गहर में मिल ही जाती है तो चली रखिंग एक साइब अब यहां पर एक छोटा वाला चटनी का जार ले जीरा डाला है दो हरी मिर्च डाली है बच्चों के लिए बना रहे तो तीखा कम डाले एक मिर्च डाली जाले एक टुकड़ा यहां पर अद्रक का अद्रक से बहुत अच्छा टेंट आएगा अब यह जो हमने आलू प्याज कट करकर रखे ते यह भी एड कर देंगे और अग पानी डाले हमने यह जो मिक्स्टर है यह पीस कर रेडी कर लिया है पानी बिल्कुल भी एड नहीं किया था आलू में जितना मोश्चर होता है उससे यह बहुत अच्छे से पिस गिया है बिल्कुल भी गांट या गुटली नहीं है अब इसमें एड करेंगे थोड़ी सी कलो मिर्च और बिल्कुल एक पिंच हम यह कलर के लिए हल्दी पाउडर डाल रहे हल्दी पाउडर जादा नहीं डालना है और अगर आपके पास कसूरी मेती हो तो आप आदा चमबच इसमें भरकर कसूरी मेती का जरूर डाले फिर देखना नाश्टे का कितना मज़ेदार फ्ल मिक्स कर देंगे जो इन मसालों का फ्लेवर है वह इस बैटर में आ जाए और अच्छे से यह देखिए हमने यह सारी चीजे बहुत बढ़िया से मिक्स कर दी है आप मेरी रेसिपी कौन सी सिटी या कौन से देश से देख रहे हैं जरूर से कमेंट बॉक्स में लिखके है उसके बाद हमने एक कब भर कर यहां पर गेहूं का आटा एड़ कर दिया है गेहूं का आटा यह वही है जिससे रोटी या चपाती बनाते हैं अब आटे को हम इसमें दीरे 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 अच्छे से मिक्स करते जाएंगे शुरू में तो यह हमें काफी सौफ लगेगा पर दीरे दीरे जब हम इसे मिक्स करेंगे तो यह जो आटा है यह अपने आप हार्ड होता चला जाएगा और यह देखिए बिल्कुल बहुत अच्छे से यह मिक्स हो गया है आप इस नाश्टे को 10-15 दिन आसानी से स्टोर करकर भी रख सकते हैं क्योंकि हमने इसमें पानी का इ सब्सक्राइब हो गया है फिर भी इसे हम एक से दो बार अच्छे से यहां पर दोबारा से मिक्स करकर इस तरीके से उठा लेंगे और इसके बाद चलते हैं गैस की तिरफ तो गैस पर मैंने एक पैन चड़ा दिया आप कड़ाई वगयर अभी ले सकते हैं हलका से तेल डाले अगर हमें इसकी जो स्टोरेज लाइफ है वो लंबी करनी है यानि इस रेसिपी को ज्यादा दिनों तक अगर हमें स्टोर करके रखना है तो हमें इस आटे को बहुत अच्छे से यहां पर पकाना पड़ेगा पर इस बात कि अब चिंता मत कीजिए कि आपको यहां पर मिंट बच्ति जारी उसका जो कलर है साथ के साथ वो भी चेंज होता जा रहा है और यह देखिए आटा भी अब हमारा हार्ड हो गया है जितना हमारा आटा सोफ्ट था उतना भी नहीं रहा उससे थोड़ा हार्ड हो गया तो अब इसको हम निकाल लेते हैं सेम उसी बरतन में तो य कirstijd टीन वाग कर सकते हैं जिससाब से आपको सूईह को तो progress क्या थे हैं या पर मैंने बुर्ड ले लिया है आप चकला भी सकते हैं या प्लेट फॉम पर इस तरीके से इस लोई को रखकर आप लेत लीजिए पत्ला मोटा उसके बात कोई भी कटोरी गिलास या कटर लेकि इसमें से इस तरीके से नाश्टे के पीसे कट कर लीजिए बहुत इजी है और बच्चे वे आटे को हम दोबारा से रियूज कर लेंगे तो फटा फट से सारे आटे में से मैं इसी तरीके से इस नाश्टे को यहाँ पर बना कर तयार कर लेती हूँ तो यह देखिए यहाँ पर मैंने सारे नाश्टे के पीसे बना कर तयार कर लिये हैं अब इसे लेके चलते हैं गैस के तिरब तो गैस पर मैंने चमचा तेल गरम होने के लिए रख दिया था और जब तेल गरम हो जाए उसके बाद आप इसके चार या पांच नाश्टा इस तरी के चिसमें एट कर दीजिए फ्लेम को हम यहां लोटू मीडियम के बीच में रखना है और अलट पलट कर दोनों साइड से हम इस नाश्टा को यहां पर क्रिस्पी होने तक अच्छे से से शेक लेंगे और आप देख सकते हैं कितना मज़े का कलरा है नाश्टा हमारा कितना क्रिस्पी और कुरकुरा बन कर तैयार हुआ है तो चलिए अभी से निकाल लेते है और यह देखिए मजेदार कुरकुरा सा नाश्टा बन कर हमारा तैयार है आप इनको बच्चों के टिफिन में दे सकते हैं इस नाश्टे को छोटी मोटी भूक में बना सकते हैं शाम की चाय के साथ या फिर आपको सफर करना हो तब भी आप इस नाश्टे को बना के ले जा सकते हैं तो रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा तो मिलते हैं नई दी नई रेसिपी के साथ है